खोशंगाबाद जिले की सोहागपूर तहसील में प्राचीन शिब मंदिर के पास नर्मदा जल परिवहन योजना के लिए पाइप लाइन डालने का काम चल रहा था इस दोरान खुदाई में एक प्राचीन प्रतिमा निकली यह प्रतिमा किसी हिंदू देवी देपता की बताई जा रही है मूर्ती में त्रिशूल ये किसी देवी या देपता का चित्र कुरेदा गया है सोहागपूर प्राचीन शिब मंदिर की मूर्ती भी खेत में हल जोत्ते समय मिली थी मूर्ती मिलने की खबर जैसे ही सोहागपुर में फैली देखने वालों का जमावड़ा एकत्रित हो गया इस मूर्ती को भी सोहागपुर के प्राचीन शिव मंदिर में रखा गया जहां लोग मूर्ती की पूजन कर रहे हैं सोहागपुर को प्राची नितिहास के अनुसार बानासुर की राजधानी बताया जाता है जिसका नाम शोणीपुर था यह मूर्ती भी उसी समय की किसी मंदिर के पिलका एक भाग बताया जा रहा है